Hello guys, welcome to another vlog. So guys, आज हम बात करने वाले हैं Hyundai Creta diesel कि यार अब तक की यार सबसे फेवरेट कार, मतलब अब की करंट में यार सब लोगों को बहुत पसंद आ रही है कार और बहुत लोग उसे ऑर्डर भी कर रहे हैं और उसमें भी दो तीन महीनों का वेटिंग होता है। लेकिन कई लोगों को यार पता नहीं है कि यार कौन सा वेरिएंट खरीदे, कौन सा डायमेंशन उसमें होते हैं, क्या क्या फंक्शन होते हैं। तो इस वीडियो में हम सारी डिटेल इसकी डिस्कस करने वाले हैं कि उसके डायमेंशन क्या आते हैं, क्या क्या फंक्शन आपको देखने को मिलते हैं और उसमें कौन से वेरिएंट अवेलेबल है और आपको कौन सा वेरिएंट लेना चाहिए। तो इस वीडियो में हम सारे इसके वेरिएंट्स के बारे में, फंक्शन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिससे आपको पता चले कि आपको यार कौन सा वेरिएंट लेना चाहिए। तो अगर आप Creta लेने की सोच रहे हैं डीजल वाला वेरिएंट, तो ये वीडियो आपके लिए, तो ये वीडियो को एंड तक देखोगे तो आपको ये अच्छे से पता चल जाएगा कि मेरे को कौन सा वेरिएंट खरीदना चाहिए और कौन सा वेरिएंट नहीं। तो सबसे पहले Creta के वेरिएंट्स की बात करें तो टोटल फाइव वेरिएंट में अवेलेबल है, E, E X, S, S X and S X optional. ये कार आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों में ही अवेलेबल है। ऑटोमेटिक का ऑप्शन आपको सिर्फ और सिर्फ टॉप टू मॉडल में ही अवेलेबल है, S X and S X optional. बाकी के सभी वेरिएंट आपको सिर्फ और सिर्फ मैनुअल में ही मिलेंगे। Six speed automatic and six speed manual transmission यहाँ पर आपको अवेलेबल है। 1.5 लीटर का डीजल इंजन अवेलेबल है जो कि 115 पीएस की मैक्सिमम पावर और 250 एनएम का पीक टॉर्क प्रोड्यूस करता है। फोर सिलेंडर इंजन है और आपको 1493 सीसी का इसमें इंजन मिल जाता है। अब हम Creta के पांचवें वेरिएंट के फंक्शन के बारे में जानेंगे और जबकि सबका चहेता होता है कि भाई इसकी प्राइसिंग क्या होती है, माइलेज कितनी देती है, तो वो भी हम बात करेंगे, लेकिन वो सबसे हम आखिर में बात करेंगे। इसके वेरिएंट एक्सप्लेन करने से पहले मैं इसके जरा डायमेंशन बता देता हूँ कि इसकी हाइट, विड्थ और ये सब क्या होती है। लेंथ की बात करें तो चार हज़ार तीन सौ एम एम, सत्रह सौ नब्बे एम एम विड्थ है और अगर हाइट की बात करें तो सोलह सौ पैंतीस एम एम यहाँ पर इसकी हाइट है। एक सौ नब्बे एम एम का यहाँ पर आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। और व्हील बेस की बात करें तो वो भी यहाँ पर छब्बीस सौ दस एम एम का है। फोर थर्टी थ्री लीटर का यहाँ पर बूट स्पेस मिल जाता है और फिफ्टी लीटर का आपको इसका फ्यूल टैंक मिल जाता है। बेस वेरिएंट में आपको सिक्सटीन इंच के, जहाँ पर टॉप वेरिएंट में आपको सेवनटीन इंच के व्हील मिलते हैं। अब जरा हम इसके सबसे बेस वेरिएंट ई की बात कर लेते हैं कि इसमें आपको बेसिक कौन से फीचर मिल जाते हैं। तो बात करें तो आपको यहाँ पर सबसे पहले फ्रंट ड्यूअल एयरबैग मिल जाते हैं, reverse parking sensors, ABS with EBD, high speed alert and seat belt alert यहाँ पर मिल जाते हैं, जो कि इसके बेसिक फीचर है। अब जरा बात करें कि थोड़े फील गुड फीचर की बात करें तो वो कौन से है इसमें। यहाँ पर आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलता है, लेकिन वो आपको हेलोजन में अवेलेबल है, इसमें कोई भी एलईडी नहीं मिलेगा। Day night IRVM, speed sensing auto door lock, impact sensing auto door unlock. और एक और चीज इसमें बहुत अच्छी है कि आपको यहाँ पर फ्रंट और रियर में ही पावर विंडो मिल जाते हैं, इलेक्ट्रिकली एडजस्टेबल ओआरवीएम भी मिल जाता है। रियर में भी यहाँ पर आपको एसी अवेलेबल, और यहाँ पर आपको टिल्ट स्टीयरिंग मिलता है, टेलीस्कोपिक का यहाँ पर कोई भी ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। हाइट एडजस्टेबल सीट मिल जाती है, साथ ही में आपको यहाँ पर फ्रंट में आर्म रेस्ट भी मिलेगा, जो भी इसका मतलब अच्छा फीचर बोल सकते हो कि फर्स्ट वेरिएंट है फिर भी यहाँ पर आपको ये मिल रहा है ये ऑप्शन। अगर बात करें कि यार कार बाहर से कैसी लगती है, मतलब बाहर से यार एकदम सिंपल लगेगी कि जो इसके ओआरवीएम आते हैं, इसके बम्पर्स आते हैं या फिर इसको जो हैंडल्स आते हैं वो आपको बॉडी कलर में मिलेंगे, कोई भी यहाँ पर आपको क्रोम में नहीं मिलेगा। तो यार देखने में एक यार बहुत ही मतलब बेसिक सी लगती है, मतलब इतने पैसे यहाँ पर आप देते हो फिर भी जो इसकी प्राइसिंग होती है मैं लास्ट में बता दूंगा कि यार फर्स्ट मॉडल से लेकर लास्ट मॉडल तक इसकी प्राइसिंग कितनी होती है।
तो लेकिन अगर बात करें कि ई वाला वेरिएंट तो बाहर से एकदम बहुत ही सिंपल लगता है। यहाँ पर आपको फुल व्हील कवर भी मिल जाते हैं। और अगर बात करें कि यहाँ पर क्या क्या मिसिंग है तो यार बहुत सारे फीचर यहाँ पर मिसिंग है, वो भी मैं जरा आपको बता देता हूँ कि यहाँ पर आपको कोई भी ऑडियो सिस्टम नहीं मिलता, साथ ही में स्टीयरिंग में आपको कोई भी यहाँ पर कंट्रोल नहीं मिलेगा। साथ ही में अगर बात करें कि रियर में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलता, साथ ही में आपको यहाँ पर रिवर्स पार्किंग कैमरा भी नहीं मिलेगा, जो कि फर्स्ट वेरियंट में तो वैसे भी नहीं ही होता है। रियर वाइपर एंड डिफोगर भी यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। ई वेरिएंट की बात तो हमने यहाँ पर कर ली, अब जरा इसका नेक्स्ट वेरिएंट ई एक्स की बात कर लेते हैं। तो इसमें भी आपको सारे बेसिक फंक्शन तो मिल जाते हैं, जैसे ABS with EBD, front airbag, reverse parking sensors. लेकिन हम इसके जो फील गुड फीचर बोलते हैं कि जिसको आप यूजफुल ज़्यादा होते हैं और मतलब आपको देख के अच्छा लगता है, तो वो वाले हम इसके फंक्शन की हम जरा बात कर लेते हैं। यहाँ पर आप लोगों को एट इंच का fully touch screen infotainment system मिल जाता है with Apple CarPlay and Android Auto. साथ ही में यहाँ पर आपको स्टीयरिंग माउंटेड ऑडियो कंट्रोल भी मिल जाते हैं, वॉइस रिकग्नाइजिंग फीचर भी मिल जाता है, यूएसबी विथ ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी यहाँ पर आपको मिल जाती है। यहाँ पर आपको सनग्लास होल्डर भी मिल जाता है, तो आप अपने सनग्लास भी यहाँ पर आसानी से रख सकते हैं। यहाँ पर एक बहुत यूजफुल फीचर भी मिलता है जो कि टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम, जो कि इससे अगर आपके टायर में हवा कम है तो आपको यहाँ पर अच्छे से पता चल जाएगा, तो आपका पंचर होने से पहले आप इसे अच्छे से फिक्स करवा सकते हो। तो ये चीज़ मेरे को यार बहुत ही अच्छी लगी। साथ ही में यहाँ पर आपको शार्क फिन एंटीना भी मिल जाता है, तो लुक वाइज भी कार बाहर से भी बहुत अच्छी लगती है। साथ ही में आगे भी आप लोगों को यूएसबी चार्जर मिल जाता है। बात करें तो ई से ज़्यादा ई एक्स में आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, ठीक है। तो आप ई से ई एक्स पर थोड़ा आगे आ सकते हो, क्योंकि इसमें आप लोगों को थोड़े अच्छे से फील गुड फीचर मिलते हैं। तो आप अगर इतने पैसे खर्चते हो तो आपको यार मतलब अच्छी सी कार लगेगी, एकदम सिंपल नहीं लगेगी जिसमें ना ऑडियो सिस्टम है ना कुछ नहीं। तो ई से ज़्यादा ई एक्स अच्छा रहेगा आपके लिए। अब जरा हम ई एक्स से आगे वाला वेरिएंट एस उसकी बात कर लेते हैं कि इसमें आप लोगों को क्या क्या फंक्शन यहाँ पर मिल जाते हैं, तो वो भी हम जरा डिटेल में बताते हैं कि जिससे आप लोग अच्छे से कॉन्फ़िगर कर सको कि आपको ई वेरिएंट लेना चाहिए, ई एक्स लेना चाहिए या एस लेना चाहिए। तो अब जरा एस के हम फंक्शन की जरा बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप लोगों को सबसे पहला अच्छा सा फीचर बोल सकते हो कि रिवर्स पार्किंग कैमरा मिल जाता है, कि जिससे आप पार्किंग अच्छे से कर सकते हो। यहाँ पर पीछे ऐसा देखना नहीं पड़ेगा, तो यहाँ पर अच्छे से डिस्प्ले में भी आपको दिख जाएगा। यहाँ पर पीछे जो कैमरा है उसकी वजह से यहाँ पर आपको फॉग लैम्प भी अवेलेबल, साथ ही में rear wiper, defogger and washer, ये तीनों ही आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। Automatic headlamps and automatic AC available है। साथ ही में अगर बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को स्मार्ट की मिल जाती है, साथ ही में push start and stop button भी यहाँ पर अवेलेबल है। तो आपको यहाँ पर की डालने की ऐसी कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आसानी से आप इसे पुश स्टार्ट एंड स्टॉप कर सकते हो। यहाँ पर आप लोगों को क्रूज कंट्रोल भी मिल जाता है, साथ ही में बाहर बात करें तो रूफ रिल्स भी यहाँ पर मिल जाती है। साथ ही में रियर में आप लोगों को सन वेंडर्स भी मिलते हैं, जो कि धूप आती है तो उसमें आपको बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। स्टील व्हील यहाँ पर मिल जाते हैं। रियर में भी आपको यूएसबी चार्जर मिलेगा और साथ ही में बात करें तो आपको यहाँ कूलेंट ग्लव बॉक्स मिलेगा, जिससे आप अगर कुछ चीजें यहाँ पर रखना चाहे तो अच्छे से रख सकते हो। अब जरा बात करें कि यहाँ पर भी यार कुछ चीजें यहाँ पर मिसिंग है, अगर आपको अगर ये वाले वेरिएंट में अगर ये चीजें होती तो बहुत अच्छा रहता, तो वो क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले बात करें तो रियर में आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट नहीं मिलता, इलेक्ट्रिकली स्टेबली कंट्रोल और हिल स्टार्ट असिस्ट भी यहाँ पर नहीं मिलता है, जो कि इसमें यार होना चाहिए था इस प्राइस पॉइंट पे। जो कि इसकी प्राइस क्या होती है वो हम आखिर में डिस्कस करेंगे, और इसकी माइलेज क्या होती है वो भी, जो कि यार सबसे मतलब अहम बात है, तो वो हम लास्ट में डिस्कस करेंगे कि इसकी प्राइस और इसकी जो माइलेज क्या होती है वो हम आखिर में डिस्कस करेंगे।
लेकिन ये तीन चीज़ें मिसिंग थी, वो नहीं होनी चाहिए थी। अब जरा हम इसका नेक्स्ट वेरिएंट जो कि एस है, उसकी बात कर लेते हैं, जो कि टॉप डाउन वेरिएंट भी है, जो कि टॉप से एक नीचे वाला वेरिएंट एस तो उसमें आपको क्या क्या फीचर्स मिल जाते हैं, वो भी हम जरा डिस्कस कर लेते हैं कि जो नॉर्मल बेसिक फीचर है, वो तो सभी में आपको अवेलेबल ही है, लेकिन जो फील गुड फीचर होते हैं, देखने में अच्छे लगते हैं और ज़्यादा यूजफुल होते हैं, वो क्या है, वो भी हम जरा इसमें बात कर लेते हैं कि आपको एस में क्या क्या नए फीचर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर आपको रियर डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं, साथ ही में जो पिछला वेरिएंट था अपना एस वाला, जो उसमें मिसिंग फीचर थे वो भी यहाँ पर मिल जाते हैं, जैसे हिल स्टार्ट असिस्ट और इलेक्ट्रिकली स्टेबली कंट्रोल, तो वो पिछले वाले वेरिएंट में वो अवेलेबल नहीं थे, लेकिन एस में आपको ये मिसिंग फीचर भी यहाँ पर आपको अवेलेबल हो जाते हैं। बात करें तो यहाँ पर आपको फुल्ली एलईडी हेडलैम्प्स मिल जाते हैं। अगर बात करें कि इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, तो वो भी इसमें ज़्यादा बड़ा, यानी कि यहाँ पर आपको 10.25 इंच का fully touch screen infotainment system मिल जाता है, जो कि आगे वाले वेरिएंट से थोड़ा सा बड़ा है। आगे वाले वेरिएंट में आपको 8 इंच का था, यहाँ पर आपको 2 इंच और ज्यादा बढ़ा दिया है। साथ ही में आपको यहाँ पर ऑटो फोल्डिंग ओआरवीएम्स मिल जाते हैं। रियर में भी यहाँ पर आपको आर्मरेस्ट मिलता है, साथ ही में रियर में आपको कुशन वाला हेडरेस्ट मिलता है, तो वो एक बहुत ही अच्छी सी चीज बोल सकते हैं। यहाँ पर आपको एक और अच्छा सा फीचर जो कि वायरलेस चार्जर मिल जाता है, और इसमें आप लोगों को 17 इंच के एलॉय मिल जाते हैं, जो कि लुक वाइज बहुत ही अच्छे लगते हैं। और इसके जो भी हैंडल्स वो सब होते हैं वो क्रोम के होते हैं इसमें, और जो इसका आगे वाला वेरिएंट था उसमें भी आपको क्रोम्स के ही हैंडल मिलते हैं, तो वो यार लुक वाइज बहुत अच्छा लगता है, तो एक पकड़ने में भी अच्छा फील आता है, और अगर कोई देखता है कार तो वो भी यार बहुत ही कमाल की लगती है। फुल्ली लेदर रैप स्टीयरिंग मिल जाता है, साथ ही में बहुत ही बड़ी सी इसमें आपको पैनारोमिक सनरूफ मिल जाती है, तो यार आपको बहुत ही अच्छा, मतलब कार में बैठकर बहुत ही अच्छा लगेगा। अगर बाहर भी ऐसा देखना चाहो तो देख सकते हो, और बारिश के सीजन में तो और भी ज़्यादा मजा आता है, जो ऊपर से पानी की बूंदें टपकती है, तो पैनारोमिक सनरूफ का आप यहाँ पर मजा ले सकते हो। साथ ही में अगर बात करें मूड की, तो यहाँ पर आपको एम्बिएंट लाइटिंग भी मिल जाती है, तो आप अपने हिसाब से यार एम्बिएंट लाइटिंग का भी इसमें मजा ले सकते हो। और इस वाले वेरिएंट में भी यार कुछ ना कुछ तो कमी है, तो वो मिसिंग फीचर क्या है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें आप लोगों को यार ऑटो डिमिंग IRVMs नहीं मिलते, जो कि यार मस्ट हैव फीचर था। और इसमें क्या फीचर मिलते हैं उसकी भी हम जरा बात कर लेते हैं। इसमें यहाँ पर आपको इलेक्ट्रिक पार्किंग ब्रेक मिल जाता है, एयर प्योरीफायर मिल जाता है, ट्रैक्शन कंट्रोल मिल जाता है, और यहाँ पर आपको पेडल शिफ्टर भी मिल जाता है, जो कि ये जो वेरिएंट की बात कर ले हम लोग ये वाला एस और एस एक्स ऑप्शनल, इसके बाद जो बात करेंगे वो उसमें आपको ऑटोमेटिक भी अवेलेबल है। बाकी के सारे वेरिएंट में आपको सिर्फ और सिर्फ मैनुअल है। तो ये आपको थोड़ा जहन में रखना है कि अगर आपको ऑटोमेटिक लेना है तो सिर्फ एस और एस एक्स ऑप्शनल, जो कि टॉप के टू मॉडल है उसमें ही अवेलेबल है। अब जरा हम बात कर लेते हैं सबसे टॉप एंड वेरिएंट जो कि है एस एक्स ऑप्शनल, तो उसमें आपको क्या फीचर मिलते हैं वो भी हम जरा डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर एस एक्स ऑप्शनल में आपको साइड एंड कर्टन में भी एयरबैग्स मिल जाते हैं, और जो अपना आगे वाला जो वेरिएंट था एस एक्स में जो एक मिसिंग था कि जो ऑटो डिमिंग IRVM था, ये भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। साथ ही में आपको यहाँ पर कमाल के बोस के यार म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है, और 8 इंच का फुल्ली यहाँ पर आपको डिजिटल डिस्प्ले मिल जाता है, जो कि स्टीयरिंग के आगे जो होता है वो आपको फुल्ली या डिजिटल मिलता है फुल 8 इंच का, तो उसमें भी आपको बहुत सारे इन्फॉर्मेशन रहती है। इसमें वेंटिलेटेड फ्रंट सीट भी यहाँ पर अवेलेबल है, साथ ही में पावर ड्राइविंग सीट यानी कि इलेक्ट्रिकली आप इसे अच्छे से एडजस्ट कर सकते हो, तो इसमें आपको हाथ से ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं रहती है। साथ ही में यहाँ पर भी आप लोगों को टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम मिल जाता है, तो टायर में अगर कोई भी हवा का प्रॉब्लम है, कुछ भी है, तो यहाँ आप अच्छे से पता लगा सकते हो। साथ ही में एस एक्स ऑप्शनल जो कि मैनुअल ट्रांसमिशन में जो अवेलेबल है, उसमें आप लोगों को electric parking brake, air purifier और ऑटो होल्ड का ऑप्शन भी मिल जाता है। और अगर बात करें कलर्स की तो यार ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मतलब होता है सबके लिए जहन में कि यार ये वाला कलर लेना है, वो वाला कलर लेना है। तो अगर बात करें कि एक्सटीरियर कलर की, तो यहाँ पर आपको टोटल सेवन एक्सटीरियर कलर मिल जाते हैं, silver, white, red, blue, orange, black और ग्रे। टोटल आपको यहाँ पर सेवन कलर ऑप्शन जैसे बताया वो से मिल जाते हैं। आपका फेवरेट कलर कौन सा है इसमें से मुझे कमेंट में बता दीजिए। अब जरा हम बात कर लेते हैं इसकी प्राइसिंग और जो उसकी होती है कि माइलेज वो कितनी रहती है, वो भी हम जरा डिस्कस कर लेते हैं। प्राइस की बात करें तो इसे लेकर एस एक्स ऑप्शनल तक 10.31 लाख से शुरू होकर 17.48 लाख यानी कि 18 लाख तक इसकी यार प्राइसिंग जाती है। तो बोल सकते हो कि यार बहुत ही बड़ी मतलब प्राइस रेंज में ये कार आती है। और अगर माइलेज की बात करें तो मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों में आपको डिफरेंट डिफरेंट माइलेज मिलती है, जो कि जो कंपनी क्लेम करती है वही मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो मैनुअल में यहाँ पर कंपनी 21.4 की माइलेज क्लेम करती है। और अगर बात करें ऑटोमेटिक, तो ऑटोमेटिक में कंपनी यहाँ पर 18.5 किलोमीटर पर लीटर की एवरेज यहाँ पर क्लेम करती है। तो आप यहाँ पर आप कौन सी कार लेना चाहेंगे मुझे आप अच्छे से कमेंट में बता सकते हो। आपको कौन सा कलर पसंद है, आपको कौन सा वेरिएंट ज़्यादा पसंद आया, या आपको मतलब कितनी प्राइस पॉइंट की यार कार लगी और आप ऑटोमेटिक लेने वाले हो या मैनुअल, तो ये सारी बातें मुझे कमेंट में बता दीजिए। और आपके अगर कोई अदर कोई क्वेश्चन है तो वो भी आप मुझे डिस्क्रिप्ट तो वो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, तो जिससे मैं आपका अच्छे से अच्छा आंसर देना चाहूँगा। और अगर आपका कोई भी जहन में कोई और कार के बारे में जानना है तो वो भी आप नीचे कमेंट कर सकते हो, तो नेक्स्ट वीडियो में और उस पर भी बना दूंगा। तो बस यार आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा देना। तो मैं आपको मिलता हूँ वैसे ही कई नए वीडियो में। Till then bye, stay home stay safe. बिना काम के यार घर से बाहर बिल्कुल मत निकलना।